ओके एवरीवन, तो अब चलते हैं फिफ्टींथ चैप्टर पे, one five underscore M L for machine learning. और इसमें मैं आपको बताऊंगा ग्रिड सर्च के बारे में, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इस बार मैं थोड़ा सा समझाने का तरीका चेंज कर रहा हूँ, स्टेप बाय स्टेप करूँगा, पहले कोडिंग नहीं करूँगा पूरी, पहले स्टेप बाय स्टेप, उसके बाद फिर आपको क्लियर करूँगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये समझते हैं यार कि ये जो ग्रिड सर्च है ना, ये है क्या, ठीक है। आ, देखो, बहुत सारी Machine Learning जो मॉडल्स बनते हैं, ठीक है, उनके पास काफ़ी सारे अपने खुद के पैरामीटर्स भी होते हैं, है ना। जैसे अपन ने अलग अलग एस के लर्न में अपन ने अलग देखा, ठीक है। तो एक्चुअली ये जो पैरामीटर्स होते हैं जो इस मॉडल को बनाते हैं बेसिकली, ये ये कंफर्म करते हैं कि कोई भी मॉडल है वो जब डेटा पास होने के बाद किस तरह से अपने आप को ट्रेन करेगा या किस तरह से सीखेगा, ठीक है। ये उन पैरामीटर्स पे डिपेंड करता है, क्योंकि आपने एक डेटा ले लिया लेकिन आप उस डेटा पे इनपुट किस तरह से दे रहे हो और उसके अकॉर्डिंगली आउटपुट कैसे दे रहे हो, ये आपके कंसेप्ट पे निर्भर करता है। मतलब Machine Learning आप जो उसको डेटा दोगे, जो पैरामीटर पास करोगे, उसके अकॉर्डिंगली ही सीखेगी, ठीक है। सिंपल सा बात है। फॉर एग्जांपल ले लो, जैसे अपन ने लॉजिस्टिक रिग्रेशन देखा था, ठीक है, उसमें अपन ने एस के लर्न देखा था। एस के लर्न के पास एक सी पैरामीटर था जो कि रेगुलराइजेशन को कंट्रोल करता है, है ना। मतलब कितना कॉम्प्लेक्स हो सकता है मॉडल उस पर भी डिपेंड करेगा। ये अपन ने देखा है लास्ट चैप्टर्स पे, आप ऊपर जाओगे लॉजिस्टिक रिग्रेशन में तो आपको मिल जाएगा चैप्टर नंबर एट, ठीक है। तो अब सवाल ये होता है कि जो पैरामीटर सी है, मतलब जो कंट्रोल करता है, जो इफेक्ट डालेगा, जो प्रॉपर जिसके कारण सीख सकता है मॉडल, उसको अपन चूज़ कैसे करें, ठीक है। तो मैं इसको लिखता हूँ बेसिकली कि द मेथड, ठीक है, द मेथड, आप ये समझो कि ग्रिड ग्रिड मेथड क्या होती है, पहले मैं इसको बताता हूँ फिर इसका डेफिनेशन लिखता हूँ, ठीक है। जो जो मैंने अभी तक बताया आप लोगों को, अब उसको थोड़ा सा कंक्लूड करो कि जो मेथड अलग अलग वैल्यूज़ पास करने के बाद में, किसी पैरामीटर्स के थ्रू अलग अलग वैल्यूज़ पास करने के बाद आप जो भी बेस्ट वैल्यू को चूज़ करोगे, ठीक है, जिसके थ्रू कोई भी मॉडल आपको बेस्ट रिजल्ट देता है, उस टेक्निक को कहा जाता है ग्रिड सर्च मेथड, ठीक है। मैं सिंपल लिख रहा हूं कि one method is to to try out Grid Search के अलावा भी काफ़ी सारी मेथड होती है, लेकिन ये जो मेथड मैं बताने जा रहा हूँ ना, ये पॉपुलर है, बहुत पॉपुलर मेथड है और सब यूज़ करते हैं लगभग लगभग। मैंने किसी भी Machine Learning वाले को इसको विदाउट इसके तो पैरामीटर गेस करते देखा ही नहीं है, सब यूज़ करते हैं इसको, ठीक है। सबसे सिंपलेस्ट होता है। तो मैं इसका एक डेफिनेशन लिखता हूँ कि one method is to try out, मैं क्या लिखने वाला था, हाँ different, D I F F E R E E R E N T, ठीक है, different values and then pick the value that gives the best score, ठीक है, जो अपन ने बोला जो सबसे अच्छा स्कोर अपने को देगी, ठीक है, उस टेक्निक को, this technique is known as grid search. ये पूरे Machine Learning के मॉडल क्रिएशन में ना आपको बहुत यूज़फुल होने वाला है कि आपको निकालना कैसे कि कौन सा हम पिक करें जिसके थ्रू हमको बढ़िया सी वैल्यू निकले, ठीक है। तो इससे पहले, इसको समझाने के पहले मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि जैसे कि अपन ने एस के लर्न पे सी पैरामीटर देखा था जो कि कंट्रोल करता है रेगुलराइजेशन को, ठीक है। वो हमको क्या बताता था कि जितना ज़्यादा वैल्यू होगी, जितनी हायर वैल्यू होगी, उतना रियल वर्ल्ड इंफॉर्मेशन को टैकल करके वो अपने को सिनारियो या आउटपुट दे देगा, और जितना लो वैल्यू होगी उतना अपोजिट होगा जस्ट उसके, ठीक है। तो जैसे मैं अब उसी को एग्जांपल लेता हूँ, फॉर एग्जांपल, ठीक है, कि आ, सबसे पहले अपने को क्या करना रहता है, सबसे पहले अपने को कोई भी डेटा सेट को लोड करना है, ठीक है, ताकि अपन उस पर काम कर सकें, ठीक है। तो सबसे पहले अपन क्या करेंगे, मैं लोड करता हूँ पहले फ्रॉम एस के लर्न, ठीक है। ये मैं इस तरह से पहले नहीं पढ़ाया आप लोगों को, इस तरह से मैं एक नई कोशिश कर रहा हूँ कि शायद इसके थ्रू क्लियर हो जाए एक एक चीज़ें बारीकी से, नहीं तो पहले अपन कंटिन्यू लिखते जाते थे। तो पहले मैं लोड करूँगा, तो फ्रॉम एस के लर्न मैंने क्या किया, इंपोर्ट किया किसको, डेटा सेट्स को, ठीक है। मैं इसको इंपोर्ट करता हूँ डेटा सेट्स को ताकि मैं उस पर काम कर सकूँ। और मैं क्या करूँगा, मैं नीचे आ जाता हूँ, मैं क्या करूँगा, अब डेटा सेट्स पे मैं एक, हमारे पास ऑप्शन होता है आइरिस का, ये क्या हो गया, ओके सॉरी, डीबग कंसोल, नीचे आ जाओ भाई तुम, ओके इसको ऐसे कर देते हैं, ठीक है। मैं यहाँ लिखता हूँ डेटा सेट्स और हमारे पास एक ऑप्शन है जिसको हम कहते हैं लोड आइरिस, ठीक है, लोड अंडरस्कोर आई, ये देखो आ गया, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको ना मैं एक वेरिएबल पे ले लेता हूँ, ठीक है, आ, इसको ले लेता हूँ I R I S, I iris नाम का एक वेरिएबल ले लेते हैं। अब क्या करेंगे, ये अपन ने कर लिया, ओके, मैं इसको सेव कर देता हूँ। अब क्या करेंगे कि आ, हमको एक मॉडल क्रिएट करने के लिए हमारे पास कुछ इंडिपेंडेंट वैल्यूज़ तो चाहिए, अपन ने इंपोर्ट कर लिया, ठीक है। तो अब कुछ वैल्यूज़ चाहिए अपने पास एक्स और वाई की, मतलब एक्स हो गया आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो अपन ने स्टार्टिंग पे देखा, और वाई हो गया आपका डिपेंडेंट वेरिएबल। तो अब इन दोनों में कुछ अपन वैल्यूज़ को पुटअप करते हैं। तो मैं उसके लिए क्या करूँगा, मैं एक्स ले लूँगा, ओके, और x is equal to मैं यहाँ करता हूँ आयरिस, ठीक, इसके अंदर लिस्ट बनाता हूँ और यहाँ पर मैं पास करता हूँ मान लो डेटा, ठीक है, और फिर एक y वेरिएबल बनाता हूँ और इसके अंदर फिर लेता हूँ आयरिस और इसके अंदर मैं पास कर देता हूँ मान लो टारगेट, ठीक है। ये अपन ने एक मॉडल क्रिएट करने के लिए कुछ इंडिपेंडेंट वैल्यूज़ को उठाया है, उसको अपन ने एक्स और वाई में, वाई में आयरिस के थ्रू फिट कर दिया है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हमको लॉजिस्टिक मॉडल जो था उसको क्रिएट करना पड़ेगा। ये आयरिस क्या करता है, एक अलग सा मॉडल क्रिएट करता है, बहुत मज़ेदार मॉडल होता है ये, इसमें बहुत कुछ देने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। तो ये कैसे क्रिएट करेगा मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो इसके लिए आम, हम क्या करते हैं, यहाँ पे जाते हैं, ठीक है, मैं इसको नीचे ले आता हूँ और यहाँ पर अपन लॉजिस्टिक रिग्रेशन को सबसे पहले इंपोर्ट करते हैं। तो लॉजिस्टिक रिग्रेशन कहाँ से इंपोर्ट होगा, from S K learn dot linear model से, है ना। इसके अंदर से आप करो इंपोर्ट और लॉजिस्टिक रिग्रेशन, ये आ गया। अब मैं क्या कर सकता हूँ, अब मैं लोड कर सकता हूँ, ठीक है, लॉजिस्टिक मॉडल को लोड कर सकता हूँ। तो लोड करने के लिए मैंने फ्रॉम कर लिया। अब इसके बाद मैं क्या करूँगा, मैं एक मॉडल बनाऊँगा, ठीक है, जिसमें कि जो मैक्सिमम इटरेशन मैं यूज़ करूँगा उसको मैं एक हायर वैल्यू दे दूंगा ताकि एक बेस्ट रिजल्ट मेरे पास आए। और डिफ़ॉल्ट वैल्यू ध्यान रखना कि जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू होती है सी की लॉजिस्टिक रिग्रेशन में वो वन होती है, ठीक है। तो हम उसको बाद में कंपेयर करेंगे, ठीक है। ये चीज़ें मैं आपको बना के नहीं, मैं सिंपल बता रहा हूँ आपको। तो हम क्या करने वाले हैं अब इसमें, हम जो भी एग्जांपल लेंगे उसमें हम एक आयरिस डेटा सेट क्रिएट करेंगे, ठीक है। जैसे अपन ने दो एक्स और वाई वैल्यू ले ली और उसके थ्रू अपन आ, कुछ वैल्यूज़ को सी में पास करेंगे और चेक करेंगे कि वो वैल्यूज़ कितनी वेरी हो रही है, ओके। तो मैं नीचे आता हूँ, यहाँ पर मान लो मैं लेता हूँ लॉजिस्टिक रिग्रेशन, ओके, इसके अंदर मैं मैक्सिमम इटरेशन, जैसे मैंने बोला कि मैं एक बार मैक्सिमम इटरेशन चेक करूँगा, तो मैक्स इटर, ठीक है, इसके अंदर मैं वैल्यू पास कर देता हूँ, मान लो टेन थाउजेंड, ठीक। और एक काम करता हूँ, इसको ना एक वेरिएबल में सेव करवा लेता हूँ, लॉजिस्टिक है तो एल ओ जी आई टी कर देता हूँ इसको, इज इक्वल टू, ओके। अब ये मॉडल हमारा क्रिएट हो गया टेन थाउजेंड मैक्सिमम इटरेशन से, ठीक। अब इसके बाद क्या करेंगे, हमको इस मॉडल को आ, फिट करना पड़ेगा डेटा पे। कौन से डेटा पे, एक्स और वाई पे, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, सिंपल प्रिंट कमांड, ठीक, और यहाँ पर उसको एल ओ जी आई टी ये देता हूँ जो मैंने वेरिएबल बनाया, ओके, डॉट मैं फिट करूँगा तो एफ आई टी, ओके। अब किसके फिट करूँगा, एक्स पे और वाई पे, ठीक है। और इसको इसको अब रन करना है मुझको, तो रन करने के लिए मैं क्या करूँगा, प्रिंट करूँगा। प्रिंट क्या, लॉजिस्टिक, ये जो मैंने दिया है डॉट, इसका स्कोर चेक करेंगे तो हमको रन करने के लिए ना स्कोर मेथड का यूज़ करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ लिखता हूँ स्कोर, सॉरी स्कोर किस पे, एक्स और वाई, ठीक है। देखो सिंपल सा है, ओके। अब अगर मैं इसका आउटपुट लेता हूँ, मैं इसको रन करता हूँ एक मिनट, ठीक है। मैंने देखो अभी कहीं पर सी की बात नहीं किया है, मैं अभी लॉजिस्टिक रिग्रेशन में सी की बात ही नहीं किया हूँ, ठीक है। लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट मैंने क्या बताया आपको, बाय डिफ़ॉल्ट लॉजिस्टिक रिग्रेशन में सी की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, ठीक है। तो इसका जो आउटपुट आएगा वो वन के हिसाब से आएगा। अपन ने मैक्सिमम इटरेशन दिया है टेन थाउजेंड, लेकिन जो इसका नॉर्मल डिफ़ॉल्ट सेटिंग होती है सी की वो होती है वन, तो जो आउटपुट आएगा इसी के हिसाब से आएगा। तो मैं एक बार इसको रन करता हूँ और मैं ये मान के चल रहा हूँ, देखना वन के आसपास आएगा, मतलब ज़ीरो पॉइंट एट समथिंग या नाइन समथिंग कुछ आना चाहिए। यस, देखो zero point nine seven three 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 four, ठीक है। अब ये तो अपन ने नॉर्मल देखा, अब अपन जो ग्रिड सर्च है जिसके बारे में अपन मेन पढ़ रहे हैं, अब इसको इम्प्लीमेंट करने की बात करते हैं। मैं यहाँ पे एक लेता हूँ, ठीक है। Now here we will implement a grid search, G R I D S E A R C H, okay. नीचे आ जाओ, देखो हम क्या करेंगे, बिल्कुल सेम स्टेप फॉलो करेंगे जो कि अपन ने ऊपर किया है, ठीक है। लेकिन अपन क्या करेंगे, सी का जो रेंज है उस पर भी थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए अपन क्या करते हैं, एक आम, इसी पे नीचे पे मैं इसको पूरा का पूरा उठाता हूँ, यहाँ से पूरा कॉपी कर लेता हूँ पहले, ठीक। कॉपी करके मैं इसको या यहाँ कर देता हूँ, मैं इसको रोकने वाला हूँ अभी, ओके, ताकि ये मुझको प्रॉब्लम ना करे। 1 2 3, मैंने इसको कॉपी किया, अब मैं यहाँ पूरा इसको पेस्ट करता हूँ, ठीक है। अब इसी में हम क्या करेंगे, ग्रिड सर्च मेथड को इम्प्लीमेंट करेंगे। तो मैं क्या लूँगा, पहले मैंने सी नहीं लिया था, अब मैं लेने वाला हूँ सी, ठीक है। तो सी लेने के लिए मैं क्या करता हूँ, सिंपल, मतलब अपन एक रेंज वैल्यूज़ देंगे, ठीक है। अपने को पता है कि डिफ़ॉल्ट वैल्यू 1 है, लेकिन अपन क्या करेंगे कि उसी के 1 के आसपास अपन कुछ वैल्यूज़ को सेट कर देते हैं, सी के आसपास ही करेंगे। तो मुझे कहाँ पे करना पड़ेगा, मुझे कहाँ पे करना पड़ेगा, मुझे करना पड़ेगा जस्ट इसके नीचे, ठीक है। मैं इसके नीचे कर सकता हूँ, एक काम करता हूँ, लॉजिस्टिक तक आप देख ही चुके हो, तो मैं यहाँ पे सेट करता हूँ उसको, ठीक। मैं लेता हूँ सी, ठीक। अब मैं यहाँ पर एक वैल्यू सेट करता हूँ, मैं मान लो 1 के आसपास करना है तो मैं करता हूँ 0.25 पहली वैल्यू, ज़ीरो, ज़ीरो पॉइंट फाइव ले लेता हूँ दूसरी वैल्यू, ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव ले लेता हूँ तीसरी वैल्यू, 1 ले लेता हूँ, one point two five, one point one point five ले लेता हूँ, वन पॉइंट सेवन फाइव थोड़ा दूर हो गया, और एक और वैल्यू ले लेते हैं 2 जो उससे भी दूर हो गई, ठीक है। जब 25 यहाँ से है और 2 उधर से है, ठीक है। और यहाँ पर मैं स्कोर्स ले लेता हूँ, एक ब्लैंक लेना है मुझको list, S C O R E S, ठीक है। और ये मैं एक ब्लैंक लिस्ट पास कर देता हूँ उस पर इज इक्वल टू करके, ठीक है। ये तो क्लियर हो गया आपको, ओके। हम क्या करेंगे, एक लूप बनाने वाले हैं बेसिकली, ठीक है, मॉडल को इवेल्युएट करने के लिए कि हर एक मॉडल पे क्या-क्या चेंजेस आए हैं। तो इसीलिए हमने यहाँ पे एक एम्प्टी लिस्ट बना दी है ताकि इसी पे स्कोर जो है वो हमको शो हो जाएगा, क्योंकि अपन इटरेशन कर रहे हैं यहाँ पे, है ना, अपन लूप चला रहे हैं, ठीक है। तो हमको अगर सी की वैल्यू को चेंज करना है तो हमको जितनी भी वैल्यूज़ अपन ने ली है यहाँ पूरी वैल्यूज़, ये पूरी वैल्यूज़ पे अपने को एक एक करके लूप चलाना पड़ेगा, हर पैरामीटर को अपडेट करना पड़ेगा हर एक बार पे, तब अपने पास प्रॉपर वैल्यू जो है वो आएगी कि इसमें से कौन सा बेस्ट वैल्यू हम चूज़ कर सकते हैं जो कि ग्रिड सर्च हमारा जिसके कारण बेस्ट हो जाए, ठीक है। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, इसके लिए मैं सिंपल स्कोर्स के नीचे में प्रिंट के पहले यहाँ पे चला देता हूँ एक लूप। तो मैं क्या करूँगा, फॉर, ठीक है, और एक वेरिएबल ले लेता हूँ, आई ले लेता हूँ, ठीक है, या इसको एक काम करता हूँ ना, आई ना देके कोई नाम देता हूँ इसको, ताकि आ, कुछ प्रॉपर उसको डिनोट कर पाए ये। तो मैं यहाँ दे देता हूँ बेस्ट चॉइस, तो चॉइस दे देता हूँ, ठीक है, इन सी, ठीक है। अब मैं सी पे चेक करूँगा, इसको कंडीशन देते हैं क्या कि जो लॉजिस्टिक है, ठीक है, रिग्रेशन जिसका मैक्सिमम इटरेशन टेन थाउजेंड है अपन ने दिया हुआ है, ओके, वहाँ पर क्या करो, सेट पैरम, ठीक, ब्रैकेट और सी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, चॉइस, ओके, अपन ने लिया हुआ है ऊपर। अब उस पर एक्स और वाई की वैल्यू को फिट कर देते हैं, लॉजिटिक इज डॉट फिट, कौन सी वैल्यू, एक्स वाई, ओके। अपन जो नीचे कर दे, कर रहे थे ना, बस इसी को अपन ऊपर फिट कर रहे हैं, ठीक है। मैं इसको यहाँ से डिलीट कर दूंगा, कोई काम नहीं है इसका, ठीक। मैं नीचे आ जाता हूँ। अब मैं क्या करने वाला हूँ, स्कोर्स S C O R E, ठीक है, स्कोर्स डॉट, हर बार उसको तो अपन अपेंड करेंगे क्योंकि हर बार पैरामीटर अपडेट होगा, है ना, लूप चलाने के बाद। तो मैं यहाँ कर देता हूँ अपेंड, और किसको अपेंड, एक्स और वाई की जो लॉजिस्टिक वाली वैल्यू आई थी, जो स्कोर आया था, वो बार बार अपडेट होगा। तो एल ओ जी आई टी, ठीक, डॉट स्कोर, स्कोर और उसके अंदर एक्स वाई, ठीक है, ओके। सिंपल सा ये आपका लूप जो है ये कंप्लीट हो जाता है यहाँ पे। अब मुझको क्या करना है, मुझे केवल अब जो स्कोर्स है इसको प्रिंट करना है ताकि वैल्यू जो है वो इसके अंदर सेट हो जाए। तो मैं क्या करूँगा, उसके लिए मैं करूँगा प्रिंट, किसको प्रिंट करूँगा, स्कोर्स को प्रिंट करूँगा, S C O S C, ये आ गया स्कोर्स। बस मुझे और कुछ नहीं करना है, यहाँ तक मेरा पूरा का पूरा सिनारियो कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब जो रिजल्ट आएगा, रिजल्ट क्या आना चाहिए, अंदाज़न अपन लेते हैं एक रिजल्ट को, ठीक है। तो मैं इसको मैं करता हूँ एग्जीक्यूट, ठीक। अब अलग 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 देखो रिजल्ट आएगा अपने पास में। कितने पैरामीटर्स लिए हैं अपन ने, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात आठ रिजल्ट जो हैं इस पैरामीटर के, वो पूरे रिजल्ट आएंगे हमारे पास में। इनवैलिड पैरामीटर, अरे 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 अरे, ओके सॉरी सॉरी मेरे भाई, सॉरी मेरे भाई, सॉरी सॉरी सॉरी, हाँ देखो ये गलती हुई थी मेरे से, ओके अब ठीक है, चलो एग्जीक्यूट कर दो। ठीक है, होता क्या है ना, ये कैपिटल सी है, ये स्मॉल सी नहीं है, इस चीज़ का <laughs> ध्यान रखना थोड़ा सा, वो मैं गलती से लिख दिया था। देखो हमारे पास कितनी सारी वैल्यूज़ आ गई, थोड़ा सा इस पर मैं ऐसे करता हूँ, देखो ये सब इसकी वाली वैल्यूज़ हैं, ठीक है। अब प्रॉपर इटरेशन हुआ है, प्रॉपर लूप चला है सब पे, और लूप चल के जैसे हम पर्टिकुलरली एक एक का निकालते थे ना, इसमें एक एक का निकाल रहे थे, अब अपन पर्टिकुलरली बेस्ट स्कोर के लिए प्रॉपर ग्रिड ग्रिड सर्च का यूज़ किए हैं और अपन ने देखा है कि कौन सी वैल्यू सबसे बेटर होती है, ठीक है। तो मैंने क्या बताया था कि वन के पास की जो वैल्यू है या सबसे हायर वैल्यू जो जाती है वो क्या होती है, सबसे बेस्ट होती है, ठीक है। तो इसमें आप देखो ध्यान से, ये ये पूरी वैल्यू में यहाँ तक कि जो लोअर वैल्यू है सी की, ठीक है, वन पैरामीटर के बेस पे, अपन वन पैरामीटर जो डिफ़ॉल्ट पैरामीटर उसके बेस पे कर रहे हैं, ठीक है, वो एक लोअर वैल्यू भी आई है और एक बहुत हायर वैल्यू भी आई है, ठीक है। आप देखो ध्यान से देखो, ठीक है, नाइन सिक्स समथिंग कुछ ये गया है और ये नाइन एट नाइन समथिंग कुछ सिक्स सिक्स सेवन, ये देखो डबल डबल वैल्यू आई ये वाली, ठीक है। अब अगर मान लो मैं जो वन था उसको क्या करता हूँ वन पॉइंट सेवन फाइव कर देता हूँ, जो नॉर्मल रिग्रेशन में अपन ने यूज़ किया था, डिफ़ॉल्ट वैल्यू को वन की जगह वन पॉइंट सेवन फाइव कर दूंगा या टू कर दूंगा, तो क्या होगा, ये जो रिजल्ट है ना ये वेरी हो जाएगा, ये बदल जाएगा, ये मॉडल और इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो मेरा कहना ये है कि जब आप कोई मॉडल को सेट करते हो, ठीक है, तो आप कौन सा पैरामीटर चूज़ कर रहे हो सी के लिए, वो सबसे ज़्यादा डिपेंड करेगा। तो अदरवाइज़ क्या होगा, रिजल्ट वेरी होगा, आउटपुट आपको भले सेम मिलेगा लेकिन रिजल्ट वेरी जब होता है, जब आपको इंक्रीजिंग मतलब इंक्रीज्ड वैल्यू मिलती है सी में, ठीक है, तब क्या होता है कि लोगों को, मतलब जो मैं डेवलपर्स को देखा हूँ या जो एनालिस्ट होते हैं उन पे प्रॉब्लम ये आती है कि अरे यार हमने वैल्यू चेंज करी है, इंक्रीज़ हो गया, लेकिन वो भूल जाते हैं कि यार बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू तो वन है ना, बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू वन है, इसके कारण ही वो बेसिकली नॉर्मल वैल्यू पे लेके आया। आप अगर उसको 1.75 कर दो, 2 कर दो, तो ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा, ठीक है। देखो इसका एक बेस्ट प्रैक्टिस है, मैं वो भी आपको बताता हूँ कि इसको बेसिकली हम लोग कैसे करते हैं अगर कभी ज़रूरत पड़ती है तो। क्या होता है कि यहाँ मैं लिखता हूँ, ठीक है, What about best practice, ठीक है, प्रैक्टिसेस ऐसे करता हूँ। देखो हमने अभी जो लॉजिस्टिक रिग्रेशन पे देखा जो कि सेम डेटा को एक्सेप्ट करके ट्रेन कर रहा था, ठीक है। तो क्या होता है जब मॉडल बहुत क्लोजली करस्पॉन्ड करता है, ठीक है, तब जो भी डेटा जो छुपा हुआ होता है, हिडन वाला डेटा होता है ना, उसको प्रिडिक्ट करना उतना आसान नहीं होता है, ठीक है। तो वहाँ पर क्या है, एक एरर आता है जिसको अपन कहते हैं ओवर फिटिंग, ठीक है, क्योंकि अपन ने क्या किया, बहुत सारे मॉडल्स पे ध्यान नहीं दिया, बहुत सारी हिडन वैल्यूज़ पे अपन ने ध्यान नहीं दिया, अपन ने सीधे एक इटरेशन चला दिया, एक लूप चला दिया और एक प्रॉपर एक वैल्यू को उससे उठा लिया विदाउट Grid Search. तो इस तरह की चीज़ों को अवॉइड करने के लिए, ठीक है, आप क्या करो, सिंपल जो मैंने अभी आपको ये जो प्रैक्टिस बताई है ना कि अलग-अलग वैल्यू को लो एक स्कोर के आसपास और वहाँ से उठाओ, तो वो आपके लिए बेस्ट रहेगा, ठीक है। इसमें मैं एक स्प्लिटिंग का मैंने बनाया था, ट्रेन टेस्ट स्प्लिटिंग, ध्यान है पुराने वाले मॉडल पे, मेरे ख्याल से वो साईपाई पे भी है, इस पे भी है, आप उसको देखना, उस चैप्टर को जाके, उस पर अपन ने ओवर फिटिंग को यूज़ किया है और प्रॉपरली उस पर मैंने एक्सप्लेन भी किया है कि इसको करना कैसे, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ रिफ़र टू रिफ़र, यहाँ ऐसे लिखता हूँ ना यार, ये क्या लिख रहा हूँ मैं, रिफ़र टू द चैप्टर, मैंने कौन सा ट्रेन टेस्ट था वो जो अपन ने ट्रेन टेस्ट वाला चैप्टर पे प्रॉपर किया है, refer to the trip in SciPy पे भी है वो एंड इन एम एल दोनों पे है वो, ठीक है। एक बार देख लेना कहाँ पे है, मैंने किसी, मैंने शायद चैप्टर ना डाल के उसको बीच में कहीं डाला हुआ है, मुझको ध्यान है, तो क्योंकि वो पूरा का पूरा अलग चैप्टर हो जाता है ना, इसलिए मैं ओवर फिटिंग को उतना ब्रीफ नहीं कर रहा हूँ आगे। लेकिन जब अपने प्रॉपर मॉडल बनाएंगे ना आगे एक प्रोजेक्ट में, तब मैं आपको प्रॉपर इसको और अच्छे से क्लियर करूँगा कि एक्चुअल में लाइव रियल लाइफ प्रोजेक्ट में आपको इसको यूज़ कैसे कर सकते हो, ठीक है। चलो होप आपको समझ में आ गया होगा। ओके, चलो मैं रोकता हूँ इस ट्यूटोरियल को। ओके।